तो बच्चों देखिए, मैंने आपको इलेवन क्वेश्चन तक आप कंप्लीट कर दिया था पार्ट वन में। अब ये part-2 है हमारा, यहाँ से हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी आपके एग्जाम में बहुत पूछा गया है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको करना क्या है पहले आप समझो। देखो देखिए यहाँ पर आपके पास ये लिखा हुआ है, यहाँ पे आपके पास कि ये जो ये जो लिखा ना, ये one plus x square minus one, तो आपको पता है कि वन प्लस एक्स स्क्वायर किस फॉर्मूले में आता है, ये आता है टेन के फॉर्मूले में, ठीक है। तो स्टार्टिंग भी यहीं से करेंगे क्या कि आपने किया, आपने कर दिया बेटा कि put x equal to tan theta, आपने एक्स के प्लेस पे क्या पुट कर दिया, टेन थीटा। तो देखिए जब आपने एक्स के प्लेस पे टेन थीटा पुट किया है तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से थीटा की वैल्यू आ जाएगी टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। आइए देखिए, तो इसको पुट करते हैं अपने क्वेश्चन में, तो ये हो जाएगा tan inverse, tan inverse bracket root में हो जाएगा बेटा यहाँ पर one plus tan square theta, क्या हो जाएगा tan square theta minus one, ठीक। और यहाँ पे कितना हो जाएगा टेन थीटा, ठीक। आइए देखिए, तो उसको पहले सॉल्व कर लेते हैं अच्छे से। तो ये हो जाएगा वन प्लस टेन इनवर्स, देखिए one plus tan square theta क्या होता है बेटा, सेक स्क्वायर थीटा, और जब रूट हटाएंगे तो ये हो जाएगा sec theta minus one upon में कितना हो जाएगा टेन थीटा। यहाँ तक सही है सभी का। अच्छा अब आप देखो ध्यान से समझना इस चीज़ को, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स। अब देखिए सेक को आप कैसे लिख सकते हो, one upon cos minus one. इसी तरीके से आप टेन को भी कैसे लिख सकते हो, साइन अपॉन कॉस, ठीक है। ये पूरा ब्रैकेट ऐसे लगा लेना यहाँ तक, है ना, पूरा ब्रैकेट इस तरीके से ये, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से समझना बेटा इस चीज़ को, तो ये हो जाएगा y equal to tan inverse. अब आप चेक करो, देखिए जब आप एलसीएम लेंगे तो एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा, तो मेरे पास क्या बचेगा वन माइनस कॉस, और यहाँ पर कितना हो जाएगा साइन थीटा। अब आप, आपने अगर हाफ एंगल प्रॉपर्टी को अच्छे से पता है तो आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे हाफ एंगल प्रॉपर्टी, तो बेटा ये हो जाएगा टेन इनवर्स। अब देखिए वन माइनस जो कॉस थीटा होता है, देखिए जो कॉस थीटा की जो हाफ एंगल प्रॉपर्टी होती है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, अगर आपको नहीं पता तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कॉस थीटा की जो हाफ एंगल फर्स्ट जो प्रॉपर्टी होती है वो होती है cos square theta minus sine square theta by two. तो जब आप सेकंड में चेंज करोगे तो सेकंड में कॉस को आप चेंज कर लो वन माइनस साइन में, ठीक है। तो ये हो जाएगा one minus two sine square theta by two. और एक थर्ड भी होती है हमारे पास जिसमें आप कॉस को चेंज कर लेते हैं, कॉस को, तो वो हो जाती है two cos square theta by two minus one. अब मैं यहाँ पर वो आइडेंटिटी पुट करूँगा जिससे ये हमारा वन जो है वो कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो कैंसिल किससे होगा, अगर मैं यहाँ पुट कर दूँ one minus two sine square theta तो कैंसिल हो जाएगा। चलिए इसको पुट कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या पुट कर दिया, देखो ध्यान से समझना बेटा, मैंने यहाँ पे क्या पुट कर दिया, मैंने यहाँ पे पुट कर दिया है वन और माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus two sine square theta by two, ठीक है। और साइन के प्लेस पे half angle property, two sine theta by two into cos theta by two, ठीक है। तो देखो ये वन से वन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और ये हो जाएगा टेन इनवर्स। अब आप देखो चेक करते जाओ बेटा, टू से टू कैंसिल, देखो ध्यान से समझना, एक टू से एक टू कैंसिल हो जाएगा, एक साइन से एक साइन कैंसिल हो जाएगा, तो साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है, होता है tan, tan theta by two. और आपने I T F की प्रॉपर्टी पढ़ रखी, टेन इनवर्स टेन क्या होगा, रिमूव हो जाएगा, और हमारे पास बच जाएगा यहाँ पर थीटा बाई टू। और देखिए थीटा की वैल्यू आपने फर्स्ट पार्ट में यहाँ पे निकाल रखी थी, थीटा की वैल्यू कितनी थी, टेन इनवर्स एक्स, तो ये हो जाएगा हमारा टेन इनवर्स एक्स। तो इसके प्लेस पे आप क्या लिख सकते हो, टेन इनवर्स एक्स, और ये कितना है, टेन अपॉन में कितना हो जाएगा, बाई टू। तो मुझसे पूछा गया था कि डी बाई डी एक्स कितना होगा, तो डी बाई डी एक्स हो जाएगा वन बाई टू, कॉन्स्टेंट है, टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon one plus x square, ठीक है। ये चीज़ ये आपके पास बेटा फाइनली आंसर निकल करके आ जाएगा यहाँ तक, ठीक है। I hope सभी को क्लियर हो रहा है यहाँ तक, ठीक है। आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा हमारे पास है कि differentiate tan inverse two x upon one minus x square with respect to cos inverse one minus x square upon one plus x square. अब देखिए ये जो क्वेश्चन होता है ना, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो मैंने आपकी, आपको इजी रहे इसलिए मैंने यहाँ पे फॉर्मूला कर दिया है नोट, आप इसका स्क्रीनशॉट या अपने कॉपी में इसको नोट कर सकते हैं कि देखिए टेन टू थीटा का फॉर्मूला टेन के फॉर्म में क्या होता है, two tan theta upon one minus tan square theta, और कॉस टू थीटा का फॉर्मूला टेन के फॉर्म में होता है one minus tan upon one plus tan, ठीक है। अब आपको अगर ये फॉर्मूला याद रहेगा तो आप आसानी से कर सकते हो। देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने इसको पी लेट कर लिया, मैंने आपको ऐसा क्वेश्चन कराया था अभी फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। Tan inverse two x upon one minus x square, इसको मैंने पी लेट कर लिया, ठीक है। इसको मैंने लेट यहाँ लिख देता हूँ, इसको मैंने पी लेट किया हुआ है। अब आप देखो, अब आपको पता है एक्स के प्लेस पे आप क्या पुट कर दोगे, टेन थीटा। एक्स के प्लेस पे क्या पुट कर देंगे, टेन थीटा। तो यहाँ से जो थीटा की वैल्यू निकल करके आएगी हमारे पास वो कितनी हो जाएगी, टेन इनवर्स एक्स। तो अगर मैं आपसे पूछूं पी की वैल्यू क्या आएगी, तो आप लिख सकते हैं टेन इनवर्स। अब देखो थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूँ बेटा, आप पूरा करिएगा लिख करके। जब मैंने यहाँ पुट किया तो ये फॉर्मूला हो जाएगा टेन टू थीटा का, तो अंदर क्या बन जाएगा, टेन टू थीटा। तो पी इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारे पास, टेन से टेन रिमूव कितना हो जाएगा, टू थीटा। तो देखो अब थीटा की वैल्यू मुझे पता ही है कितनी है, टेन इनवर्स एक्स, यही तो है। अब मैं यहाँ से d p upon d x यानी विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास, डिफ्रेंशिएट कर दिया तो देखिए हमारे पास जो वैल्यू निकल के आ गई d p upon d x की, वो कितनी निकल के आ गई है यहाँ से बेटा, ये आपकी आ गई two upon one plus x square. इसको मैंने क्या लेट कर लिया, इक्वेशन फर्स्ट। अगेन देखो ध्यान से समझना, यहाँ कर रहा हूँ, देखो इस तरफ कर देते हैं, थोड़ी सी जगह बनाते हैं। देखिए आइए, देखो बेटा अब हमें क्या करना था, देखो जब मैंने ये कर लिया है यहाँ पे तो आपने देखा कि अब कॉस वाला है, इसको मैं क्यू लेट कर लेता हूँ, इसको मैंने लेट कर लिया है q। Let q is equal to cos inverse one minus x square upon one plus x square, इसको मैंने क्यू लेट किया। अब आप यहाँ पे ध्यान देना, जब ये देखिए ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, इसका मतलब मैं एक्स के प्लेस पे क्या पुट कर दूं, टेन थीटा, तो ये बन जाएगा कॉस टू थीटा। ध्यान पे समझना बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो q is equal to हमारे पास कितना हो जाएगा, कॉस इनवर्स, अंदर जब मैं पुट करूंगा टेन थीटा है ना, तो ये हो जाएगा कॉस टू थीटा, ठीक है, ये चीज़। अब देखो जब मैंने इसको पुट किया तो यहाँ से देखिए ये रिमूव हो गया, तो ये भी कितना आ गया, टू थीटा आ गया। अब थीटा की वैल्यू यहाँ से कैसे आएगी बोलो, थीटा की वैल्यू क्या थी, आपने रखा क्या था यहाँ पे टेन थीटा, तो ये भी हो जाएगा टू टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, टू टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, सेम ही है क्योंकि यहाँ भी टेन थीटा था और यहाँ भी टेन थीटा था, दोनों में ही मैंने टेन थीटा ही पुट किया था, ठीक है। तो जब आप डी क्यू निकालेंगे, d q upon d x equal to two upon one plus x square, तो ये सेम आ जाएगा। अच्छा आप देखो थोड़ा ध्यान देना भाई, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे इस चीज़ को, क्या कि जब ये भी सेम आ गया, अब देखो उससे यही तो मुझसे पूछा था क्या कि differentiate with respect to this, and इसको मुझे इसके रिस्पेक्ट में करना है, तो ये एक पैरामीट्रिक फंक्शन हो गया, ये एक पैरामीट्रिक फंक्शन हुआ, तो पैरामीट्रिक फंक्शन है तो आप इसको डिवाइड कर दो, है ना, D P upon D Q निकालना है, तो D P upon D Q जो आप निकालोगे तो ये वैल्यू और ये वैल्यू तो सेम है, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमारा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, वन। क्या आ जाएगा फाइनल आंसर, वन आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। ये चीज़ आई होप क्लियर हुआ बेटा सभी को, सभी को, ठीक है। आइए देखिए इस क्वेश्चन को भी देख लेते, देखिए ये भी क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत आया हुआ है, आप इसको आसानी से कर सकते हैं बेटा। इसमें लॉग ले लो, ठीक है, लॉग ले लेंगे तो आपका आसानी से आ जाएगा आंसर। देखो अब इस क्वेश्चन को कैसे करना चाहिए था, देखो थोड़ा सा इसको बहुत लेंदी ना ले जाकर के इसको पार्ट में सॉल्व कर लेते हैं। कैसे, मैंने इसको y इक्वल टू मैंने इसको u लेट कर लिया प्लस, और इसको मैंने v लेट कर लिया, मतलब मैंने x sin x को क्या लेट कर लिया है u, और इसको क्या लेट कर लिया है v। अब आप सोचिए अगर मुझे dv upon D x निकालना हो तो मैं कैसे लिखता, मैं लिखता कि dy upon d x equal to d u upon d x plus d v upon d x, यही तो है। अब मैं इसको अलग सॉल्व कर लूँगा, देखिए कैसे, देखो समझना इस चीज़ को। सबसे पहले मैंने u को सॉल्व किया, तो u मैंने किसको ले रखा था बेटा, u मैंने ले रखा था x sin x को, x की पावर sin x। अब देखो आपको पता है बेटा क्या कि जब फंक्शन की पावर फंक्शन, मतलब x भी एक फंक्शन है, sin x भी फंक्शन है, तो जब ऐसा हो जाता है तो हम लोग लॉग से शुरुआत करते हैं, करते हैं शुरुआत की नहीं करते लॉग से। तो टेकिंग लॉग बोथ साइड, आपने लॉग ले लिया दोनों तरफ, तो log u is equal to, जब यहाँ लॉग लेंगे तो ये हो जाएगा लॉग x की पावर sin x, ठीक है। अब इसमें प्रॉपर्टी यूज़ कर लेंगे लॉग एम एन वाली, ठीक है, m की पावर n वाली प्रॉपर्टी, तो ये हो जाएगा log u is equal to sine x log x. अब फिर से वही differentiate with respect to x, इस तरीके से लिख दीजिएगा, differentiate with respect to x, ठीक है, x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो लॉग u का हो जाएगा one upon u, log u का वन अपॉन यू, और u का दोबारा करेंगे तो d u upon d x. इस तरीके से देखिए यहाँ पे लग जाएगा हमारा multiply rule, first second first second, ठीक है। आप इसको फर्स्ट ले लो और इसको सेकंड। तो फर्स्ट को मैंने इस तरीके से लिखा साइन एक्स, और लॉग एक्स का क्या होता है वन अपॉन एक्स, साइन कौन सा आता है प्लस आता है। यहाँ भी लिख दिया मैंने log x into sine x का डिफरेंशिएशन आपको पता ही है कॉस एक्स होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चा d u upon d x, इस यू को इस तरह भेज दीजिएगा तो ये हो जाएगा यू। अब मेरे पास यहाँ पे कितना बच रहा है, ये हो जाएगा आपका sine x upon x plus cos x log x, ठीक है। अब ये हो जाएगा बच्चा d u upon d x. अब देखिए यू की जो वैल्यू है ना, यू की वैल्यू वो यहाँ से पुट करेंगे, यू की वैल्यू जो आपने यहाँ पे लिया था ये यू, ठीक है, ये यू की वैल्यू कितनी थी x की पावर साइन x, तो u की वैल्यू हो जाएगी x की पावर साइन x, और ये हो जाएगा हमारे पास साइन x अपॉन x और कॉस लॉग x। ये देखिए ये आपका आ गया क्या d u upon d x. तो इसको आपने इक्वेशन वन लेट कर लिया और इसको एक छोटे से बॉक्स में कवर कर दिया, ठीक है, इस तरीके से। देखो भाई हम्म, क्या हुआ, बन नहीं रहा है बॉक्स, बन जा भाई, चलो ठीक है, ये चीज़। अब देखिए अब हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं। अब मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ सेकंड वाले पार्ट को, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या था हमारे पास, v, v मैंने किसको लिया है, साइन की पावर कॉस एक्स, तो v को सॉल्व करिए, v को सॉल्व करते हैं चलो। तो v equal to, v equal to हमारे पास था sine x to the power cos x, ठीक है ना, साइन x की पावर कॉस एक्स। तो अगेन आपको लॉग लेना पड़ेगा बेटा, तो ये हो जाएगा log v equal to cos आगे आ जाएगा cos x into log sine x, ठीक है, ये चीज़। <clears throat> देखिए तो v का करेंगे तो वन अपॉन we और ये हो जाएगा d v upon d x, differentiate with respect to x, आप लिख लीजिएगा। फर्स्ट सेकंड लगा दीजिए multiply rule, cos x into log sine x, तो लॉग साइन एक्स का क्या हो जाएगा one upon sine x into sine x का मैं करूंगा तो कितना हो जाएगा कॉस एक्स चेन रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, प्लस अब मैंने लॉग साइन एक्स को इस तरीके से लिखा इनटू कॉस एक्स को करूंगा तो कितना हो जाएगा माइनस का साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब देखिए ये हो जाएगा d v upon d x, v को मैं इस तरह भेज देता हूँ। अब आप देखो भाई चेक करना जरा, यहाँ देखो कि कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट होता है, तो ये हो जाएगा cot x into cos x, ठीक है, माइनस साइन एक्स और इनटू में लॉग साइन एक्स, ठीक है। और जो v आपने लिया था, v, v, v कितना था हमारे पास, v हमने कितना लिया था, sine x to the power cos x, और ये डिक्टो ऐसे लिख देंगे यहाँ पे, ठीक। अब फाइनल आंसर आपको लिखना है, फाइनल आंसर, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा बोलो, d y upon d x equal to, ये जो आपने अभी सॉल्व किए हैं दोनों, ठीक है, यहाँ पे सॉल्व किया है ये वाला, ये और प्लस ये जो है, इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे आपका लिख देंगे, यहाँ पे ऐड करके तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। बस ये चीज़ करना था आपको डी वाई डी एक्स, ठीक है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन मिल जाए तो आप इसको अलग अलग सॉल्व करेंगे, क्योंकि एक साथ सॉल्व करेंगे तो बहुत लेंथी हो जाएगा और कोई ना कोई टर्म छूटने का डर रहता है उसमें, ठीक है। ये चीज़ आ जाओ बेटा इस क्वेश्चन पे देखो, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इसमें हम लोग थोड़ा सा आईटीएफ की प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, ठीक है, कि आईटीएफ की जो एक प्रॉपर्टी होती है आपने पढ़ रखी होगी, sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two. तो इस आइडेंटिटी का हम लोग इसमें इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। आइए देखिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। देखो इसको मैंने लेट कर लिया इक्वेशन वन और इसको मैंने लेट कर लिया इक्वेशन टू, ठीक है, दोनों को जो मुझे एक्स और वाई दिया गया। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई करा रहा हूँ इक्वेशन टू में। तो आपको पता है जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो R H S R H S में और एल एच एस जो है वो एल एच एस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। चलिए करते हैं मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा एक्स वाई इक्वल टू, और जब मैं इस तरह मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये हो जाएगा root a to the power sine inverse t into a to the power cos inverse t, ठीक है, ये चीज़। अब आप देखो जरा यहाँ से, मुझे पता है कि अगर बेसिस सेम है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो sine inverse t plus cos inverse t, यही तो हो जाएगा। तो देखो जब ये हो गया हमारे पास, तो आप एक चीज़ देखिए, तो ये हो जाएगा a to the power pi by two, क्योंकि sine inverse x plus cos inverse क्या होता है, पाई बाई टू, अभी बताया था मैंने आपको। अब आप क्या करो, अब इसमें आप सीधा डेरिवेशन कर दो विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है ना, differentiate with respect to x, ठीक है। आइए देखिए, तो जब मैं करूंगा तो यहाँ लग जाएगा फर्स्ट सेकंड, एक्स को बाहर किया, वाई का d y d x, sine आएगा प्लस का, वाई को मैंने यहाँ पे लिया है, ठीक है, और एक्स का क्या हो जाएगा वन, और उस तरफ क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट है भाई, कांस्टेंट है, कांस्टेंट है, तो इसका क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। अच्छा, तो ये हो जाएगा x d y upon d x equal to minus का वाई, तो यहाँ से जो d y upon d x की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी माइनस का वाई अपॉन एक्स, ठीक है। ये चीज़ सिंपल है, बिल्कुल आप कर सकते थे इसको, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है यहाँ से, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं बेटा, ये भी एग्जाम में पूछा गया कई बार, ये भी सिंपल ही है बहुत ज़्यादा। देखो आपसे पूछ कहा गया है यहाँ पे कि y is equal to five cos x three sine x, then prove that d two y upon d x two plus y equal to zero. ये मुझे प्रूव करना है, ठीक है।
देखो तो कैसे करूँगा मैं, इसी को सॉल्व करते हैं कि y is equal to five cos x minus three sine x, equation first, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट। तो यहाँ से कितना आ जाएगा d y upon d x, देखिए फाइव कॉस एक्स का क्या होता है माइनस का sine x, minus three cos sine x का क्या हो जाएगा कॉस एक्स, ठीक, ये चीज़। अच्छा अब देखो मुझे डी टू, मुझे देखिए यहाँ पे जो प्रूव करना है उसमें लिखा डी टू वाई यानी सेकंड डेरिवेटिव। चलिए सेकंड डेरिवेटिव सेकंड बार करते हैं डेरिवेटिव, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा देखो सेकंड टाइम में करूँगा तो, तो d two y upon d x two is equal to ये हो जाएगा माइनस फाइव माइनस फाइव और साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स माइनस, ठीक है, साइन एक्स का क्या हो जाएगा कॉस और कॉस एक्स का क्या होगा माइनस का साइन एक्स, तो माइनस माइनस प्लस, इस तरीके से। आप देखिए बस यहीं पे थोड़ा सा समझना है बेटा, क्या कि मैंने माइनस कॉमन किया, जब आप माइनस कॉमन करोगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा प्लस का और ये हो जाएगा माइनस का। अब इक्वेशन वन पे ध्यान दो, इक्वेशन वन पे ध्यान दो, इक्वेशन वन बेटा यही तो थी इक्वेशन वन, यानी इसके प्लेस पे आप क्या लिख सकते हो वाई, क्या लिख सकते हो वाई। तो ये हो जाएगा d two y upon d x two is equal to minus y, minus y को मैं इस तरफ ले आता हूँ तो d two y upon d x two और plus y equal to zero, ये आपका प्रूव्ड हो गया, ठीक है, ये चीज़ हैंस प्रूव्ड, ठीक है। आओ बेटा जरा इस पे देख लो, ये भी आपका एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, सेवनटीन नंबर इंपॉर्टेंट है, <coughs> ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए <coughs> आपसे क्वेश्चन में क्या कहा गया कि y is equal to tan inverse x whole square, then show that this. अब देखिए y2 का मतलब यहाँ पे क्या होता है डबल डेरिवेटिव, ठीक है, और y1 का मतलब सिंगल, यानी dy upon d x, ये d two y upon d x two, ठीक है। चलो बेटा देखो तो सबसे पहले इसको फर्स्ट टाइम डेरिवेट करते हैं, तो y1, ठीक। अब जब आप इसको डेरिवेशन करोगे देखिए तो टू ऐसे लिख देंगे, two tan inverse x upon, आप टेन इनवर्स का दोबारा करूँ, देखिए चेन रूल है बेटा, तो टू इस तरफ आगे आ जाएगा, तो टू आगे आ गया टेन इनवर्स एक्स। अब टेन इनवर्स का दोबारा करेंगे चेन रूल रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है one upon one plus x square, ठीक है। इसको भेज दीजिए इस तरफ, तो ये हो जाएगा one plus x square y one equal to two tan inverse x, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब देखिए अब चूंकि मुझे एक बार और भी करना है तो again derivative with respect to x, again differentiate with respect to x, both side, दोनों तरफ करेंगे, ठीक है। चलिए जब दोबारा से करूंगा इसको तो देखिए अब यहाँ रूल लग जाएगा फर्स्ट सेकंड, तो फर्स्ट को बाहर करते हैं, और वाई वन का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कितना हो जाएगा वाई टू, ठीक है भाई, d y upon d x करेंगे तो d two y upon d x two plus sign आ जाएगा, ये हो जाएगा वाई वन ब्रैकेट वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, ठीक है भाई। देखना जरा, जब यहाँ किया तो वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, लग गया प्लस माइनस। इधर आ जाओ बेटा, two upon tan inverse x का वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक। चलिए इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अब देखो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पे, तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे देखिए तो यहाँ ध्यान से समझना बेटा, ये वन प्लस एक्स स्क्वायर इसमें मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square y two plus, ठीक है। और जब मैं इसमें मल्टीप्लाई करूंगा वाई वन वाले टर्म में तो ये हो जाएगा two x bracket one plus x square y one और इक्वल टू उस तरफ क्या बचेगा टू, यही तो बचेगा। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, आसानी से आपका हो गया, ठीक है। ये चीज़ कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, सिंपल ही क्वेश्चन था ये भी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए ये भी बहुत पूछा गया है एग्जाम में, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए होंगे तो आपने पाया होगा ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, ठीक है। आइए देखिए कैसे करेंगे इसको। देखो डिफरेंशिएशन करने से पहले इसको सॉल्व कर लो अच्छे से, ठीक है, सॉल्व कर लो इसको। देखो कैसे मैंने बेटा इसमें क्या किया कि ये जो क्वेश्चन है आपके पास, ये यहाँ से यहाँ तक जो क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, इसमें मैंने इसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने ऐसे लिख दिया कि one plus y square equal to, और ये जो टर्म है ना, ये टर्म, ये प्लस वाला, इसको उस तरफ ले जाते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का y under root one plus x, ठीक है, under root one plus x. अब देखो जरा समझना इस चीज़ को। देखिए मैंने क्या किया, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड लिख देना ऐसे, ठीक है ना, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर कर लेते हैं। जब स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, देखो इधर हो जाएगा x square bracket one plus, इधर हो जाएगा वन प्लस वाई, ठीक है, क्या हो जाएगा वन प्लस वाई, ठीक। और इस तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर और ये हो जाएगा वन प्लस एक्स, सिंपल है। अब देखो मल्टीप्लाई, ठीक है ना, जल्दी से करते हैं multiply, x square plus x square y is equal to y square plus x y square, ठीक है। अच्छा अब इसको इस तरफ ले आओ बेटा, इस तरफ ले आके कॉमन ले लेते हैं, ठीक है ना, फैक्टराइज करना है, x square plus x square y minus y square minus x y square equal to zero. अब देखो पेयरिंग कैसे करूंगा, पेयरिंग करूंगा कि एक्स का वाई के साथ और इसका इसके साथ। अब देखिए आप कॉमन मिल रहा होगा आपको, तो इसको ऐसे लिख दिया कि x square minus y square plus x square y square minus का x square y square equal to zero. यहाँ तक तो बन गया होगा आप लोगों का, ठीक है। अब आप देखो जरा, इसको आप as a a square minus b square भी तो यूज़ कर सकते थे, यानी कि एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई प्लस, अब इस पर ध्यान दो जरा, इस पर मैंने क्या किया कि एक्स वाई कॉमन लिया, और जब मैंने एक्स वाई कॉमन लिया तो मेरे पास क्या बचा, एक्स माइनस वाई, तो एक्स माइनस वाई दोनों में आ गया, और मेरे पास यहाँ जब क्या बचेगा, एक्स प्लस वाई और plus x y equal to zero. तो फैक्टराइज करने का वक्त आ गया है। जब आपने x minus y equal to zero किया तो यहाँ से एक रिजल्ट आ जाएगा x इक्वल टू वाई, जो कि वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि x जो है वो y के इक्वल नहीं हो सकता। इसका मतलब मैं दिखा दूंगा कि ये जो है, ये कंडीशन जो है वो पॉसिबल नहीं है। अच्छा, जब ये कंडीशन पॉसिबल नहीं है तो सेकंड वाले को सॉल्व करके देखते हैं। सेकंड में क्या हो रहा है बच्चा लोग, ठीक है, सेकंड में क्या हो रहा है देखो, सामने पे समझो। तो जब सेकंड को सॉल्व करोगे, ये जो बची हुई टर्म है, ये वाली टर्म, इसको सॉल्व करके देखते हैं कि x plus y plus x y equal to zero, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो जरा क्या कि मुझे इसमें मुझे देखना पड़ेगा मैं किसको कॉमन ले सकता हूँ। देखिए मैं इस x को उधर भेज देता हूँ, one plus x y equal to, इस x को उधर भेजूंगा तो ये माइनस एक्स हो जाएगा, y कॉमन कर लो, है ना, y कॉमन कर लो तो अंदर क्या बचेगा, अगर आप इधर देखेंगे तो मेरे पास बच जाएगा, मुझे चाहिए d y upon d x चाहिए ना, तो यहाँ हो जाएगा one plus x equal to minus x, तो यहाँ से y की वैल्यू आ जाएगी minus x upon one plus x. बस अब तो खत्म ही हो गया d y upon d x, simple सा रूल है, क्योंकि देखिए नीचे वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर लाना था प्रूविंग में, देखिए लाना है कि नहीं लाना, आप लगा दीजिए डिवाइड रूल, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब तो कोई दिक्कत ही नहीं डिवाइड रूल लगाने में, ठीक है। ये आपका सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। उन्नीस नंबर देख लो, उन्नीस नंबर भी देखिए, उन्नीस नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है ये, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे इसको। अब आप यहाँ पे देखो जरा, इसको कैसे कर सकते थे कि वन माइनस एक्स स्क्वायर है यहाँ पे, वन माइनस एक्स स्क्वायर और plus one minus y square equal to a x minus y. तो देखिए ऐसा क्वेश्चन जब भी आपको मिल जाता है तो इसको हम लोग वैल्यू पुटिंग की हेल्प से आसानी से कर सकते हैं। क्या कि मैंने इसमें एक काम करता हूँ कि मैं x के प्लेस पर साइन ए और y के प्लेस पर साइन बी पुट कर देता हूँ। क्यों पुट कर रहा हूँ अलग अलग, उसका रीज़न है क्योंकि यहाँ पर x है और यहाँ पर y है, तो एंगल मुझे अलग अलग ही रखने पड़ेंगे, ठीक है ना, डिफरेंट एंगल पुट करने पड़ेंगे। तो जब आप ये पुट करेंगे इसमें तो देखिए कैसे आ जाएगा यहाँ पे, देखो तो ये हो जाएगा under root one minus sine square a है, तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, वन माइनस साइन स्क्वायर है, तो वन माइनस साइन स्क्वायर ए ऐसे लिख दिया, ठीक है। प्लस अब जब यहाँ पुट करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, under root one minus sine square b, और उस तरफ जाऊंगा तो उस तरफ हो जाएगा sine A minus sine B. इस तरीके से मैंने वैल्यू पुट कर दी, ठीक है। अब आप देखते जाएं जरा, देखिए वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर है, कॉस को बाहर लाऊंगा रूट से तो कॉस हो जाएगा, वन माइनस साइन स्क्वायर है कॉस स्क्वायर बी तो कॉस बी हो जाएगा।
ये हो जाएगा a sine A minus sine B. अब क्लास इलेवेंथ का फॉर्मूला, क्लास इलेवेंथ का फॉर्मूला अच्छे से याद कर लो। क्या देखो, sine C plus sine D, sine C minus sine D. तो sine C plus sine D का जो फॉर्मूला होता है, sine C plus sine D का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, याद कर लो बच्चा लोग। फॉर्मूला होता है कॉस ए प्लस या ए प्लस या C plus D by two into cos C minus D by two equal to A. अब sine C minus sine D, यहाँ पर sine C minus sine D का फॉर्मूला अप्लाई करिए। क्या होता है फॉर्मूला? फॉर्मूला आपके पास होता है cos C plus D by two into sine C minus D by two, ये चीज, ठीक है। ये अब देखो, अब होगा क्या बेटा, होगा ये कि आपने देखा cos A plus B by two, cos A plus B by two same है। अच्छा चलिए ये तो कैंसिल हो गया। अब मेरे पास क्या बच रहा है, इधर बचा है cos A minus B by two. अब देखो ध्यान से समझना, बस यही स्टेप है। साइन ए माइनस बी को जब देखिए मल्टीप्लाई में इस तरफ लाऊंगा तो डिवाइड हो जाएगा, बोलो डिवाइड हो जाएगा। जब ये डिवाइड हो जाएगा तो ऐसे लिख सकते हो sine A minus B by two, और उस तरफ क्या बचेगा, स्मॉल ए। अब आप देखिए, अब आप देखो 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 cos upon sine angle same है तो क्या हो जाएगा, कॉट हो जाएगा ये। तो ये हो जाएगा cos upon sine cot A minus B by two, और इधर क्या बचेगा ए। तो यहाँ से A minus B by two की जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, कॉट इनवर्स ए। कितनी आ रही है, कॉट इनवर्स ए। अब आप देखो जरा, अगर मैं आपसे पूछूं ए माइनस बी की वैल्यू क्या होगी तो हो जाएगी टू कॉट इनवर्स ए, ठीक है। अब ए की वैल्यू, ए की वैल्यू, ए की वैल्यू यहाँ से देखो, ए की वैल्यू यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, ए की वैल्यू कितनी आएगी, साइन इनवर्स एक्स, और बी की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, साइन इनवर्स वाई। ये वैल्यू यहाँ पुट कर लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा, ये हो जाएगा sine inverse x minus sine inverse y और टू कॉट इनवर्स ए। अब आप क्या करेंगे, अब आप कर देंगे differentiation with respect to x. तो साइन इनवर्स का आपको पता ही है बेटा कितना होता है, under root one minus x square. इसी तरीके से साइन इनवर्स वाई है तो ये हो जाएगा वन माइनस वाई स्क्वायर, और वाई का अगेन करना पड़ेगा तो d y upon d x, और ये वैल्यू कांस्टेंट है तो ये क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा कि d y upon d x equal to, इसको इस तरह भेजूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का under root one minus y square upon one minus x square. I think मुझे यही प्रूव करना था, हाँ ठीक है, यही लाना था, बिल्कुल सही है।
और जब इसको भेजूंगा इधर तो इसको इधर भेजूंगा तो ये माइनस और ये माइनस, अच्छा ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, जब उस तरफ जाएगा तो फाइनल आपका आंसर ये बेटा आ चुका, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने बहुत ही सिंपल मेथड से आपको बताया, प्लीज़ आप इसको ज़रूर करके जाइए एग्जाम के लिए। आइए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, अभी आपने अगर सैंपल पेपर सॉल्व किए होंगे तो ये ओसवाल सैंपल पेपर से मैंने इसको लिया हुआ है। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए मुझे दिया गया है कि y is equal to tan x plus sec x। तो देखिए अब आपने क्लास टेंथ इलेवंथ में सब कुछ पढ़ा है कि टेन को आप लिख सकते हैं क्या कि sine x upon cos x, और सेक को लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस एक्स। तो ये हो जाएगा one plus sine x upon cos x. अब आप देखो जरा, कई बार क्या हो रहा है कि जो सॉल्यूशन है आप आपने देखा होगा या कभी खुद से सॉल्व किया होगा सॉल्यूशन से, तो वो यहीं से इसको डेरिवेट कर दे रहे हैं। यहाँ से डेरिवेट मत करो, एक चीज़ देख लो ना, यहाँ अपॉन में क्या दिख रहा है जो प्रूव करना है, वन माइनस साइन। तो जब अपॉन में वन माइनस साइन है तो यहाँ साइन बना लो ना बेटा ना, क्या करो आप वन माइनस साइन एक्स से इसको डेरिवेट, मतलब सॉरी कंजुगेट से multiply one minus sine x से, तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो a plus b a minus b बन रहा है ऊपर, तो ऊपर हो जाएगा one minus sine square x और नीचे कितना हो जाएगा कॉस एक्स और वन माइनस साइन एक्स, ठीक है, वन माइनस साइन एक्स ये वाला, ठीक है, यहाँ तक इतना तो सही होगा ना। देखो तो one minus sine square x हमारे पास हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, सही है भैया, और ये हो जाएगा कॉस एक्स और वन माइनस साइन एक्स। अब आप देखो ये की वैल्यू कैंसिल हो गई, अब तो कोई दिक्कत है नहीं यहाँ से, तो जो फाइनली मेरे पास बचेगा वो बचेगा y is equal to cos x और bracket one minus sine x. अब कर दूंगा डिवाइड रूल यहाँ से, तो ये हो जाएगा d y upon d x. अब लगा दीजिए डिवाइड रूल यहाँ से, तो ये हो जाएगा वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अच्छा जब आप होल स्क्वायर करेंगे यहाँ से, अब आप देखो जरा, आपने जब होल स्क्वायर किया इसको तो मेरे पास देखिए मैं ऊपर क्या लिखूंगा वन माइनस साइन एक्स, या रुको इसको इधर लिखता हूँ थोड़ा सा जगह बना करके, यहाँ पे स्पेस कम हो जाएगा। देखो तो जब मैं डी वाई डी एक्स निकालूंगा, डी वाई डी एक्स, तो आपने देखा कि वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब जब मैं इसको बाहर करूंगा तो डिवाइड रूल लगा रहा हूँ, वन माइनस और माइनस का साइन एक्स माइनस। अब इसी तरीके से आपने क्या किया, कॉस एक्स को बाहर किया और वन का हो जाएगा जीरो और साइन एक्स का क्या हो जाएगा कॉस एक्स, ठीक है। चलो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा d y upon d x. अब जब मैं साइन को मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये हो जाएगा माइनस का साइन एक्स, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस का sine square x, और जब इसको मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये हो जाएगा प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स, और यहाँ पर कितना बचेगा वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, ये चीज़। अब आप देखो जरा, तो ये हो जाएगा d y upon d x. आपने ये देखा कि इसकी वैल्यू क्या हो रही है, one sine square theta plus cos, तो ये हो जाएगा कितना हमारे पास, जब ये वन हो जाएगा तो फाइनली हम ये लिख सकते हैं वन माइनस साइन एक्स, ठीक है, वन माइनस साइन एक्स, और यहाँ पर कितना हो जाएगा वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर। तो आप देखो ये एक वैल्यू से एक वैल्यू क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाएगी, तो मेरे पास क्या बचेगा d y upon d x equal to one upon one minus sine x, यही तो बचेगा। अभी तुमने सिर्फ एक ही बार डेरिवेशन किया है, बट प्रूविंग तो मुझसे कहा गया कि डबल डेरिवेशन करना है, एक बार और डेरिवेशन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से लिख दूंगा again differentiate with respect to x, ठीक है ना, एक्स के रिस्पेक्ट में इसको डेरिवेट करेंगे, ये हो जाएगा d two y upon d x two. चलिए आइए देखिए इसको डेरिवेट कर लेते हैं, one minus sine x whole square. चलिए इसको बाहर किया मैंने वन माइनस साइन एक्स को, वन का डेरिवेशन क्या हो जाएगा, वन का डेरिवेशन तो जीरो हो जाएगा, माइनस, अब मैं वन को बाहर करके और सेकंड वाले को करता हूँ तो वन का क्या हो जाएगा बेटा इसका जीरो, और माइनस का साइन एक्स का क्या हो जाएगा कॉस एक्स हो जाएगा। तो आपने देखा फाइनली जो हमारे पास एक आंसर जो निकल करके आया है वो ये आया है कि ऊपर मेरे न्यूमरेटर में बच रहा है कॉस एक्स और यहाँ बच रहा है बेटा साइन एक्स का होल स्क्वायर। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही कि प्यारा क्वेश्चन है आपके लिए, आप इसको ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है बेटा। ये चीज़ ये मैंने यहाँ से प्रूव कर दिया इसको, ठीक है। ये चीज़ आई होप सभी को क्लियर हो रहा होगा, ठीक है ना। बहुत ही ये सीरीज हमारी कंप्लीट होती है डेरिवेशन की, अभी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सीरीज में, ठीक है ना। तब तक के लिए आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, कोई भी डाउट हो तो पूछते रहिए, ठीक है। Thank you so much.